नमस्कार, आज के इस वीडियो में दैनिक जागरण के संपादकीय से 411 शब्दों के डिक्टेशन को हम लोग आउटलाइंस के साथ लेने वाले हैं। इसके आउटलाइंस को जानने के लिए आप हमारे शॉर्ट हैंड टीम ऐप को प्ले स्टोर से डाउनलोड कर सकते हैं। इसे हम तीन अलग अलग स्पीड में लेंगे। पहली बार में सत्तर की स्पीड में, दूसरी बार में अस्सी की स्पीड में, तो तीसरी और आखिरी बार में इसी डिक्टेशन को हम लोग नब्बे की स्पीड में लेने वाले हैं। तो सत्तर की स्पीड में आपका डिक्टेशन स्टार्ट होगा पाँच सेकंड के बाद। तब तक के लिए आप रेडी रहें। स्टार्ट। वह शुभ घड़ी आ गई जिसकी प्रतीक्षा वर्षों नहीं, दशकों नहीं, बल्कि सदियों से थी। एक स्वप्न साकार हो रहा है जो न केवल खुली आँखों से देखा गया, बल्कि जिसके लिए सतत प्रयत्न किए गए और साधना के साथ संघर्ष के पथ पर भी चला गया। अनेकानेक बाधाओं के साथ भी राम जन्म स्थान पर उनके नाम के मंदिर को स्थापित करने का हिंदू समाज का संकल्प कभी डिगा नहीं। इसी संकल्प का परिणाम है कि अयोध्या में राम मंदिर अपने भव्य रूप में आकार ले रहा है। यह मात्र एक मंदिर नहीं है, यह भारत की संस्कृति और अस्मिता का प्रतीक है। एक स्वाभिमानी राष्ट्र अपने ऐसे ही प्रतीकों से ऊर्जा प्राप्त करता है। राम मंदिर भारत की चेतना का पर्याय है और इसका भी कि राम जन जन की स्मृति में कितने गहरे रचे बसे हैं। यह हाल के इतिहास में पहली बार है जब किसी समाज ने अपने प्रेरणा पुरुष के जन्म स्थान एवं उनके उपासना स्थल को अतिक्रमण और अवैध कब्जे से न्यायपूर्वक छुड़ाने में सफलता प्राप्त की।
इसी कारण राम मंदिर प्राण प्रतिष्ठा समारोह देश विदेश में कोने कोने में बसे भारतीयों को भाव विभोर कर रहा है और विश्व की जिज्ञासा का केंद्र बन गया है। यह भारत ही नहीं, विश्व इतिहास में सामाजिक, सांस्कृतिक, धार्मिक और राष्ट्रीय महत्व का सबसे बड़ा आयोजन है। इस आयोजन को लेकर उमड़ा भावनाओं का ज्वार ऐसे प्रश्नों का उत्तर दे रहा है कि राम मंदिर का निर्माण क्यों आवश्यक था और हिंदू समाज उसके लिए इतनी व्यग्रता से क्यों प्रतीक्षा कर रहा था। अच्छा होता कि यह प्रतीक्षा स्वतंत्रता के बाद ही पूरी हो जाती, लेकिन संकीर्ण राजनीतिक कारणों और सेक्युलरिज्म की विजातीय विकृत अवधारणा के चलते ऐसा नहीं हो सका। पैरा। यह एक बड़ी विडंबना रही कि अयोध्या में राम मंदिर के निर्माण की हिंदू समाज की सदियों पुरानी स्वाभाविक अभिलाषा की न केवल अनदेखी की गई, बल्कि उसका उपहास भी उड़ाया गया। राम मंदिर आंदोलन के समय यह कार्य कथित सेक्युलर तत्वों, अपने वोट बैंक को भुनाने के लिए किसी भी हद तक जाने वाले राजनीतिक दलों और भारतीयता को नकारने वाले बुद्धिजीवियों ने तो किया ही, मीडिया के एक बड़े हिस्से ने भी किया, लेकिन दैनिक जागरण ने सदैव इस पर बल दिया कि अयोध्या में कथित बाबरी मस्जिद के स्थान पर राम का मंदिर ही बनना चाहिए और इसलिए बनना चाहिए क्योंकि राम जन्म स्थल।
पर कथित बाबरी मस्जिद का निर्माण भारत की सभ्यतागत चेतना एवं संस्कृति को अपमानित करने के लिए किया गया एक आघात था। स्टॉप। दोस्तों, इसी डिक्टेशन को दूसरी बार में हम लोग 80 की स्पीड में लेंगे और आपका समय स्टार्ट होगा पाँच सेकंड के बाद। तब तक के लिए आप रेडी रहें। स्टार्ट। वह शुभ घड़ी आ गई जिसकी प्रतीक्षा वर्षों नहीं, दशकों नहीं, बल्कि सदियों से थी। एक स्वप्न साकार हो रहा है जो न केवल खुली आँखों से देखा गया, बल्कि जिसके लिए सतत प्रयत्न किए गए और साधना के साथ संघर्ष के पथ पर भी चला गया। अनेकानेक बाधाओं के साथ भी राम जन्म स्थान पर उनके नाम के मंदिर को स्थापित करने का हिंदू समाज का संकल्प कभी डिगा नहीं। इसी संकल्प का परिणाम है कि अयोध्या में राम मंदिर अपने भव्य रूप में आकार ले रहा है। यह मात्र एक मंदिर नहीं है, यह भारत की संस्कृति और अस्मिता का प्रतीक है। एक स्वाभिमानी राष्ट्र अपने ऐसे ही प्रतीकों से ऊर्जा प्राप्त करता है। राम मंदिर भारत की चेतना का पर्याय है और इसका भी कि राम जन जन की स्मृति में कितने गहरे रचे बसे हैं। यह हाल के इतिहास में पहली बार है जब किसी समाज ने अपने प्रेरणा पुरुष के जन्म स्थान एवं उनके उपासना स्थल को अतिक्रमण और अवैध कब्जे से न्यायपूर्वक छुड़ाने में सफलता प्राप्त की।
इसी कारण राम मंदिर प्राण प्रतिष्ठा समारोह देश विदेश में कोने कोने में बसे भारतीयों को भाव विभोर कर रहा है और विश्व की जिज्ञासा का केंद्र बन गया है। यह भारत ही नहीं, विश्व इतिहास में सामाजिक, सांस्कृतिक, धार्मिक और राष्ट्रीय महत्व का सबसे बड़ा आयोजन है। इस आयोजन को लेकर उमड़ा भावनाओं का ज्वार ऐसे प्रश्नों का उत्तर दे रहा है कि राम मंदिर का निर्माण क्यों आवश्यक था और हिंदू समाज उसके लिए इतनी व्यग्रता से क्यों प्रतीक्षा कर रहा था। अच्छा होता कि यह प्रतीक्षा स्वतंत्रता के बाद ही पूरी हो जाती, लेकिन संकीर्ण राजनीतिक कारणों और सेक्युलरिज्म की विजातीय विकृत अवधारणा के चलते ऐसा नहीं हो सका। पैरा। यह एक बड़ी विडंबना रही कि अयोध्या में राम मंदिर के निर्माण की हिंदू समाज की सदियों पुरानी स्वाभाविक अभिलाषा की न केवल अनदेखी की गई, बल्कि उसका उपहास भी उड़ाया गया। राम मंदिर आंदोलन के समय यह कार्य कथित सेक्युलर तत्वों, अपने वोट बैंक को भुनाने के लिए किसी भी हद तक जाने वाले राजनीतिक दलों और भारतीयता को नकारने वाले बुद्धिजीवियों ने तो किया ही, मीडिया के एक बड़े हिस्से ने भी किया, लेकिन दैनिक जागरण ने सदैव इस पर बल दिया कि अयोध्या में कथित बाबरी मस्जिद के स्थान पर राम का मंदिर ही बनना चाहिए और इसलिए बनना चाहिए क्योंकि राम जन्म स्थल पर कथित बाबरी मस्जिद का निर्माण भारत की सभ्यतागत चेतना एवं संस्कृति को अपमानित करने के लिए किया गया एक आघात था। स्टॉप।
दोस्तों, इसी डिक्टेशन को तीसरी और आखिरी बार में हम लोग नब्बे की स्पीड में लेंगे और आपका समय स्टार्ट होगा पाँच सेकंड के बाद। तब तक के लिए आप रेडी रहें। स्टार्ट। वह शुभ घड़ी आ गई जिसकी प्रतीक्षा वर्षों नहीं, दशकों नहीं, बल्कि सदियों से थी। एक स्वप्न साकार हो रहा है जो न केवल खुली आंखों से देखा गया, बल्कि जिसके लिए सतत प्रयत्न किए गए और साधना के साथ संघर्ष के पथ पर भी चला गया। अनेकानेक बाधाओं के साथ भी राम जन्म स्थान पर उनके नाम के मंदिर को स्थापित करने का हिंदू समाज का संकल्प कभी डिगा नहीं। इसी संकल्प का परिणाम है कि अयोध्या में राम मंदिर अपने भव्य रूप में आकार ले रहा है। यह मात्र एक मंदिर नहीं है, यह भारत की संस्कृति और अस्मिता का प्रतीक है। एक स्वाभिमानी राष्ट्र अपने ऐसे ही प्रतीकों से ऊर्जा प्राप्त करता है। राम मंदिर भारत की चेतना का पर्याय है और इसका भी कि राम जन जन की स्मृति में कितने गहरे रचे बसे हैं। यह हाल के इतिहास में पहली बार है जब किसी समाज ने अपने प्रेरणा पुरुष के जन्म स्थान एवं उनके उपासना स्थल को अतिक्रमण और अवैध कब्जे से न्यायपूर्वक छुड़ाने में सफलता प्राप्त की। इसी कारण राम मंदिर प्राण प्रतिष्ठा समारोह देश विदेश में कोने कोने में बसे भारतीयों को भाव विभोर कर रहा है और विश्व की जिज्ञासा का केंद्र बन गया है। यह भारत ही नहीं, विश्व इतिहास में सामाजिक, सांस्कृतिक, धार्मिक और राष्ट्रीय महत्व का सबसे बड़ा आयोजन है। इस आयोजन को लेकर उमड़ा भावनाओं का ज्वार ऐसे प्रश्नों का उत्तर दे रहा है कि राम मंदिर का निर्माण क्यों आवश्यक था और हिंदू समाज उसके लिए इतनी व्यग्रता से क्यों प्रतीक्षा कर रहा था।
अच्छा होता कि यह प्रतीक्षा स्वतंत्रता के बाद ही पूरी हो जाती, लेकिन संकीर्ण राजनीतिक कारणों और सेक्युलरिज्म की विजातीय विकृत अवधारणा के चलते ऐसा नहीं हो सका। पैरा। यह एक बड़ी विडंबना रही कि अयोध्या में राम मंदिर के निर्माण की हिंदू समाज की सदियों पुरानी स्वाभाविक अभिलाषा की न केवल अनदेखी की गई, बल्कि उसका उपहास भी उड़ाया गया। राम मंदिर आंदोलन के समय यह कार्य कथित सेक्युलर तत्वों, अपने वोट बैंक को भुनाने के लिए किसी भी हद तक जाने वाले राजनीतिक दलों और भारतीयता को नकारने वाले बुद्धिजीवियों ने तो किया ही, मीडिया के एक बड़े हिस्से ने भी किया, लेकिन दैनिक जागरण ने सदैव इस पर बल दिया कि अयोध्या में कथित बाबरी मस्जिद के स्थान पर राम का मंदिर ही बनना चाहिए और इसलिए बनना चाहिए क्योंकि राम जन्म स्थल पर कथित बाबरी मस्जिद का निर्माण भारत की सभ्यतागत चेतना एवं संस्कृति को अपमानित करने के लिए किया गया एक आघात था। स्टॉप।